आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं al rajhi bank के अपने अकाउंट के mokafaa points से अपना रियाल कैसे निकालें। आप बहुत आसानी से al rajhi bank के अपने अकाउंट के mokafaa points से अपना रियाल निकाल सकते हैं। वो कैसे? al rajhi bank के अपने अकाउंट के mokafaa points से आप urpay के अपने अकाउंट में रियाल ऐड करके आप उस रियाल को निकाल सकते हैं और आप उस रियाल को हर जगह यूज भी कर सकते हैं। al rajhi bank के अपने अकाउंट के mokafaa points से urpay के अपने अकाउंट में रियाल कैसे ऐड करें, इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ आप इस चैनल को इसी तरह सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन के बेल आइकन पे इसी तरह क्लिक करके ऑल पे भी इसी तरह क्लिक कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप al rajhi bank के अपने अकाउंट का mokafaa points को चेक कर लेंगे। mokafaa points को चेक करने के लिए आप सिंपली al rajhi bank application को इसी तरह ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद ऊपर बाएं तरफ लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नीचे लॉगिन पे क्लिक करके आप अपने अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र नेम और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आप सबसे नीचे आएंगे। इसी तरह नीचे आने के बाद अवेलेबल पॉइंट्स के नीचे आप जितने भी अपने अकाउंट से mokafaa point earn किए होंगे सारी mokafaa points टोटल यहाँ पर शो होगी। आप देख सकते हैं ये mokafaa points आपको कैसे मिलेगा। अगर आप al rajhi bank के अपने अकाउंट से इंटरनेशनल पैसा ट्रांसफ़र करेंगे तो हर ट्रांसफ़र पर आपको mokafaa points मिलेगा। और अगर आप al rajhi bank के अपने अकाउंट से कोई भी सदात की बिल पे करेंगे तो हर बिल पे आपको mokafaa points मिलेगा। और अगर आप al rajhi bank के अपने अकाउंट से कोई भी क्रेडिट कार्ड या प्रीपेड कार्ड या फिर डिजिटल कार्ड अप्लाई करेंगे तो भी आपको mokafaa points मिलेगा। और भी कई ऑप्शन है mokafaa points अर्न करने का। इस mokafaa points से urpay के अपने अकाउंट में रियाल कैसे ऐड करें, आपको यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना है। सबसे पहले आपका urpay अकाउंट बना होना चाहिए और दूसरी बात, urpay के अपने अकाउंट में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा सेम वही नंबर al rajhi bank के आपके अकाउंट में भी रजिस्टर होना चाहिए। यानी urpay के अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर है सेम वही नंबर al rajhi bank के अकाउंट में भी रजिस्टर होना चाहिए। यानी दोनों नंबर सेम होना चाहिए al rajhi bank का और urpay का, तभी आप इस mokafaa point के ज़रिए urpay के अपने अकाउंट में रियाल ऐड कर सकते हैं। इस mokafaa point के ज़रिए urpay के अपने अकाउंट में रियाल कैसे ऐड करें, आप सिंपली urpay एप्लीकेशन को इसी तरह ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद आप साइन इन कर लेंगे। साइन इन करने के बाद आप यहां पर देख सकते हैं मेरे अकाउंट में इस वक्त जीरो जीरो बैलेंस है। इसके बाद आप यहां पर ऐड मनी पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नीचे mokafaa points के ऊपर क्लिक कर देंगे।
mokafaa points के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके al rajhi bank के अकाउंट में टोटल जितना भी mokafaa points होगा सारा पॉइंट्स यहाँ पर ऑटोमेटिक शो होगा, आप देख सकते हैं। और इस पॉइंट का टोटल कितना रियाल बनेगा यहाँ पर शो होगा, आप देख सकते हैं। अब आप इस रियाल में से जितना भी रियाल ऐड करना चाहते हैं urpay के अपने अकाउंट में उतना रियाल ऐड कर सकते हैं। अगर आप पूरा ऐड करना चाहते हैं तो आप पूरा भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद रियाल ऐड करने के लिए नीचे इंटर अमाउंट के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद अपने mokafaa points और टोटल रियाल में से कितना रियाल ऐड करना चाहते हैं आप उतना रियाल इंटर कर देंगे। अगर आप सारे अमाउंट को एक साथ ऐड करना चाहते हैं तो आप उस सारे अमाउंट को इंटर कर देंगे। जैसे फॉर एग्जांपल जो मेरा mokafaa points है टोटल दो रियाल नब्बे हलाला बनाए, आप देख सकते हैं दो रियाल नब्बे हलाला में से मुझे सिर्फ दो रियाल ऐड करना है तो मैं यहाँ पर दो रियाल इंटर कर देता हूँ। इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद आप कितना रियाल ऐड कर रहे हैं यहाँ पर शो होगा। इस रियाल का टोटल कितना पॉइंट कटेगा al rajhi bank के आपके अकाउंट से यहाँ पर शो होगा, आप देख सकते हैं। इसके बाद नीचे कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक कोड आएगा फोर डिजिट का, उस कोड को आप इसी तरह इंटर कर देंगे। कोड एंटर करने के बाद आप देख सकते हैं money has been added to your wallet successfully, riyal add हो गया। इसके बाद नीचे डन पे क्लिक कर देंगे। आप यहाँ पर देख सकते हैं दो रियाल ऐड हो गया urpay के मेरे अकाउंट में, जो पहले यहाँ पर बैलेंस था जीरो जीरो था, आप देख सकते हैं दो रियाल ऐड हो गया। इसी तरह आप आसानी से al rajhi bank के अपने अकाउंट के mokafaa points से रियाल ऐड कर सकते हैं urpay के अपने अकाउंट में। अगर आपका ज़्यादा अमाउंट है तो आप इस रियाल को निकाल सकते हैं al rajhi bank के किसी भी एटीएम मशीन से। अगर आपका urpay का फिजिकल एटीएम कार्ड है उस एटीएम कार्ड से al rajhi bank के किसी भी एटीएम मशीन से पैसा निकाल सकते हैं। और अगर आप इस पैसे को निकालना नहीं चाहते हैं तो आप इस पैसे को हर जगह यूज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हैं लोकल या इंटरनेशनल आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं, या फिर इस अमाउंट से आप कोई भी चीज़ परचेज कर सकते हैं।